गाइस अगर आप भी Grow App से ट्रेडिंग करना चाते हैं तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे Grow App पर कैसे ट्रेडिंग करें बिलकुल आसानी step by step full जानकारी, full information सारी सटीक जानकारी के तौरा हम आपको इस वीडियो में बताएंगे Grow App पर ट्रेडिंग कैसे करें, share भी खरीदना चाते हैं तो कैसे share खरीदे जाते हैं, तो चलिए जान लेते हैं आप नई विगनर हैं, पहली बार ट्रेड करना चाते हैं, Grow App एक बहुत बेश्ट एफ है, बहुत अच्छा एफ है ट्रेडिंग के मामले में, तो सबसे पहले आप को क्या करना है, आपको अपने मोवाइल फोन पर Play Store के जरीए Grow App को डाउनलूड कर रहें है, जैसे ही दोस्तों आप Play Store के जरीए आप अपने मोवाइल फोन में Grow App को डाउनलूड कर लेंगे, तो उसका कुछ interface इस तरह से आपको देखेगा, हमने अपने मोवाइल फोन में डा प्रवरली एकाउंट बन चुका है आपको बना लेना है इसकी बाद को क्या करना है कुछ ऐसा इंटरफेस देखेगा सबसे ऊपर देख सकते हैं आपर बोड़ा फोन बहुत सारी कंपने आपको देखेंगी और सबसे ऊपर आपको इस टॉक जो लिखा हुआ है आप देख सकते पहली बार यूज करना चाते हैं तो मेरा आप से राय इतना ही है आप नेफिवाक्न करनें यूज करें क्योंकि जो निरे भाई प्रोस्जा है नए विओनर के लिए बहुत अच्छा है और अगर आप पहली क्या यह रहा है ट्रेड्धिंग करना चाहते हैं सेहर खीना चाहत 10 दिन 1 week 1 month 1 year यहां से भी आप चेक कर सकते हैं हमारा graph कितना उपर गया कितना डाउन गया 1 year का सारा कुछ मतलब symbol आप यहां से चेक कर सकते हैं तो दोस्तों यह है process और इसकी बाद अगर अगले process की बात करें तो step by step जान सकते हैं दीरे दीरे guys बिलकुल properly आपको नेफ्टी 50 ही यूज करना है इसकी बात बैंक नेफ्टी अब अगर आप नई है तो नहीं यूज करना नीचे की scroll में आप company देख सकते हैं और नीचे अगर scroll करें यहां पर आप देख सकते हैं Vodafone company है और यहां पर Tata Steel है बहुत सी company आया है मतलब scroll by scroll और नीचे अगर production वाले production टूल वाले section पर क्लिक करें तो all tools है और आपर event है P and O है Q है सारी जानकारी है all stock पर आप stock देख सकते हैं किस company का कैसा stock है किस company ऊपर जा रही है किस company का महेंगा stock है जो आप आपर जो red minus में देख सकते हैं minus percentage red है इसका graph का मतलब यह होता है company नीचे की तरफ जा रही है stock नीचे की तरफ जा रहा है जो plus में है plus और green section आपको देख रहा है इसका मतलब यह है stock ऊपर की तरफ जा रहा है stock बढ़ रहा है तो बिल्कुल simple तरीका है यही एक तरीका होता है green का मतलब होता है plus में है और red का मतलब होता है minus में है minus में जो stock है वो नीचे की तरफ जा रहा है तो इसकी बात अगर आगे की बात करें आपको share खरीदना है किसी भी company का अगर आप share खरीदना चाहते हैं तो सबसे बहले आपको क्या उस company को open करना है कोई भी company है जैसे Vodafone मान लेते है Vodafone का ही एक test कर लेते है यह पर Vodafone वाला जो company आप देख सकते है यह पर लेखा हुआ है Vodafone Idea VI देख सकते है बिल्कुल properly इस पर open करना है कुछ ऐसा interface आजाएगा नीचे की तरफ sale Y sale का मतलब होता है आपने जितना store खरीदा आप बीचना चाहते है Y का मतलब होता है अभी आप Y कर सकते है अगर आप share खरीना चाहते है तो share खरी सकते है अभी इसका जो share है 10.78 पैसे का है और आप देख सकते हैं वारतिर होता है कर एक ہ Granth делать रहा हो हो रहा है और इसका भी आप graphics check कर सकते हैं व्न वीक में कैसा रहा और वन वन्त में कैसा रहा वन ययर में कैसा रहा और ओल समय में कैसा ग्राफ रहा इसकी बास दोस्तों अगर आप खरीदना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको क्या करना खरीदना के लिए आपको केवल केवल y वाले section जो green y है ना green वाले color में जो y लिखा है सबसे नीचे corner में इस option पर आपको click करना है जैसे ही आप इस option पर click करेंगे एक नया पेज आपकी मोबाइल इस्कीन पर खुलकर आ जागा तो चलिए इस पर क्लिक करते हैं ऐसा तो यहां पर सबसे महकपूर जानका रही है अगर आप नई विगनर है सबसे उपर लेखा हुआ डिलीवरी और इंस्ट्राडे तो डिलीवरी और इंस्ट्राडे में आपको आप खरी सकते हैं और आज ही आपको बेंचना है अगर नहीं बेंचना है तो आपने खरीदा हुआ वह खुदी चला जाएगा तो इंस्ट्राडे और डिलीवरी में यह अंतर होता है इसकी बाद अगर आपको खरीदना है तो यहां पर वाई वाले सेक्शन पर आप किलिक कर आप और आपको पुदी घाप।